तो इस table fan को बनाने के लिए हमने एक पीवीसी की सीट कट की है और भाई इसकी जो लंबाई है वो है एक फीट यानी बारह इंच। अब एक इंच की दूरी पर हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे और एक मैं इस कोने पर लगाऊंगा, एक इस वाले कोने पर। अब इन दोनों को मिला करके हमें इसको ऐसे कट करना है। तो ये ऐसे इजीली कट हो जाता है, आपको बस हल्का सा इस पर मार्क लगाना है किसी कटर की मदद से। तो ऐसे हम यहाँ पर चार पीसेज है उनको कट करने वाले हैं। तो फाइनली चारों को कट करने के बाद अब जो हमने दो पीस लिए है उनको हमने कुछ इस तरीके से गोल कर लिया है ऊपर की तरफ से। और अब ये है ना जो हमने दो और कट किए थे इनको हमें कुछ इस तरीके से चिपकाना है गोल करके। भाई ये काम आप इजीली कर लोगे ना तो समझ लो आपका जो फ़ैन है ना वो देखने में काफ़ी मस्त लगेगा। अगर आपसे ये काम नहीं होता तो भाई जो आपका फ़ैन है वो इतना अच्छा नहीं लगेगा। तो अब आपको इसको थोड़ा सा हीट करना है पीवीसी को, और भाई ये हीट करने के बाद इजली नरम हो जाएगी और फिर आप इसको किसी भी आकार में मोड़ के इसको यहाँ पर चिपका सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एक कंप्लीट कर लिया है और ये देखिए कुछ इस तरीके से हमने इसको बना लिया है और सेम इसी प्रकार से हमने दूसरे को भी बनाना होगा। तो अब यहाँ पर हमने इन दोनों को कंप्लीट कर लिया है और यहाँ पर हम लेंगे एक फीटी और इसमें हम दो इंच पर मार्क लगाएंगे। यहाँ पर जो पीवीसी की सीट है दो इंच पर यहाँ पर और दो यहाँ पर, जो लंबाई है वो इसकी होगी साढ़े पाँच इंच। तो अब यहाँ पर हमें एक छोटा सा पीस कट करना है दो बाई साढ़े पाँच इंच का। तो अब मैं यहाँ पर इसको कट कर लूँगा और ये हमने इसको कट कर लिया है। इसको भाई हमें यहाँ पर लगाना है ऊपर की तरफ, इसको भी हम यहाँ पर इसको ही गोल करके लगाएंगे। तो पहले इसका जो एक कोना है बस उसको चिपकाना है और जो नीचे का बचा हुआ कोना है उसको थोड़ा सा हीट देंगे और फिर हम इसको यहाँ पर चिपका देंगे मोड़ करके। हाँ तो गाइस काफ़ी मेहनत के बाद हमने इसको गोल करके बना दिया है, यहाँ पर इसको चिपका दिया है और अब सेम इसी प्रकार से हम इधरले वाले को भी लगा देते हैं। तो भाई यहाँ पर हमने ये एक गेट टाइप में बना दिया है और अब यहाँ पर हमने एक पीस और कट किया है तीन इंच और लंबाई है इसकी साढ़े पाँच इंच, सेम वही पीस हमने कट किया है और ये अब इसको हम यहाँ पर लगाएंगे। तो इसको मैं यहाँ पर चिपका देता हूँ। तो गाइस अब इसके ऊपर हमें पकड़ने के लिए एक है ना हैंडल टाइप में बनाना होगा, तो मैं इसके बीच में ही ग्रुप कटिंग कर लूँगा। हाँ तो गाइस यहाँ पर मैंने इसको कट कर लिया है और अब यहाँ पर जो एक्स्ट्रा पीस है इनको भी हम कट कर लेंगे। और अब यहाँ पर जितने भी जोड़ है इनको हमने सैंड पेपर से फिनिशिंग दे देनी है।
हाँ तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने यहाँ पर इसको कंप्लीट कर लिया और भाई जितनी सफाई से आप इसको बनाओगे ना उतनी ही मस्त आपका यहाँ पर फ़ैन लगेगा। और अब यहाँ पर हमने एक पीस और कट किया है इसी के साइज़ का, मतलब अब इस वाले को हमें लगाना है इसके पीछे। बस जो इसकी लंबाई है वो हमने बारह इंच रखी है, इसको हमें यहाँ पर लगाना है। फ्लैट नहीं लगाएंगे, इसको थोड़ा सा हीट दे के और इसको भाई गोल कर लेंगे। तो मैं इसको गैस पर हीट करके गोल करके लेके आता हूँ। तो भाई यो यहाँ पर हमने इसको गैस पर हीट किया और जो हमारे घर में जो डिब्बा होता है ना उसके ऊपर लगा देना है आपको कपड़े से पकड़ के, तो ये गोल हो जाएगा। अब इसको यहाँ पर चिपका देना है एक कोने पर और दूसरे कोने पर भी इसको यहाँ पर चिपका देना है सूखने के बाद। तो अब यहाँ पर मैं इसको चिपका देता हूँ। तो भाई यो अब यहाँ पर ये चिपक गया है। और अब यहाँ पर हमने एक पत्ती और कट की थी, इसकी जो चौड़ाई है वो है यहाँ पर एक इंच, इसको हम यहाँ पर लगाएंगे ऊपर की तरफ। हाँ तो गाइस यहाँ पर हमने इसको चिपका दिया है। अगर गाइस आपसे ये ना चिपके ना तो थोड़ा थोड़ा सा पीवीसी का बोर्डर डाल देना, फिर से ये काफ़ी मजबूती के साथ चिपक जाते हैं। और फिर आप इसको सैंड पेपर से रफ कर देना, जो एक्स्ट्रा बरूदा निकला जाता है, एक्स्ट्रा पीवीसी होती है। तो यहाँ पर मैं फिनिशिंग का काफ़ी ज़्यादा ध्यान इसमें रखने वाला हूँ। अब गाइस यहाँ पर जो इसकी पत्तियाँ है वो बनानी है, तो पत्तियाँ हम कुछ अलग टाइप से बनाएंगे जिसमें थोड़ा सा वक्त तो लगेगा लेकिन देखने में काफ़ी मस्त लगेगा। उसके लिए पीवीसी की सीट लेनी है आपको, एक फिटी लेनी है और यहाँ पर हम हाफ हाफ इंच की हम पत्तियाँ बनाने वाले हैं, जिससे कि ज़्यादा लंबी भी पत्ती नहीं रहेगी और ज़्यादा चौड़ी भी नहीं रहेगी। तो अब यहाँ पर हम हाफ हाफ इंच की दूरी पर मार्क लगा लेते हैं और सेम उसके सामने आपको नीचे भी लगाना है। और अब जो ये दो मार्क लगे हुए हैं उन दोनों मार्क को मिला करके ना इस कटर की मदद से लाइन खींच देना है। तो गाइस ये देखिए कुछ इस तरीके से। और अब आपके पास प्लास होगा तो आप प्लास की मदद से इनको ऐसे अलग कर देना। तो गाइस मैं अपनी वीडियो में काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता हूँ, तो यार एक लाइक इस वीडियो पर भी कर देना, जैसे आप हर वीडियो पर लाइक करते हो। तो अब जो इसका कोना है इसको हमें कुछ ऐसे गोल करना होगा और यहाँ पर गोल करने के बाद आपके पास कोई भी कैंची हो, कटर हो, उससे इसको गोल कर देना। तो यहाँ पर हमने इसको कट कर दिया है और ये कुछ इस तरीके से है। तो अभी हमें इसको फिनिशिंग भी देनी होगी जिससे कि ये काफ़ी ज़्यादा मस्त लगेगा। हाँ तो भाइयों यहाँ पर हमने इसको इतनी मस्त तरीके से फिनिशिंग दिया है, तो एक पत्ती को बनाने में ही हमें लगभग एक मिनट लगी है। तो अब यहाँ पर हमें पचास पत्तियाँ बनानी है। फिर वैसे तो अभी मैंने पंद्रह पत्तियाँ बनाई हैं, तो और मैं बाद में बना लूँगा, जैसे कि हमें इसको पीछे लगाएंगे पत्तियों को। तो अब यहाँ पर इन पत्तियों को हम चिपकाना शुरू करते हैं और इनके बीच में हम ज़्यादा गैप नहीं रखेंगे, हम बस हाफ इंच का गैप रखने वाले हैं, जिससे कि जो cooler है ना, मतलब जिससे कि जो ये फ़ैन है देखने में काफ़ी मस्त लगेगा, काफ़ी मजबूत इसकी जाली बनने वाली है। तो चलिए हम इसको फटाफट से चिपका लेते हैं।
हाँ तो गाइस यहाँ पर हमने इनको चिपका दिया है और अब मैंने चालीस पत्तियाँ और कट की है, इनको भी अच्छे से फिनिशिंग भी दे दी है। तो इनको हम बाद में चिपकाएंगे, पहले हम इसका फ़ैन है उसको लगा देना है, वरना हम उसको बाद में नहीं लगा पाएंगे। ये मैंने एक इम्पेलर लिया है टेन रुपये का और एक मैं यहाँ पर मोटर लेके आया हूँ, ये मुझे मिला है मार्केट से चालीस रुपये का। तो टोटल ये पचास रुपये के मुझे मिले हैं। और एक आपको टंकी वाला जो पाइप आता है ये आपके घर में मिल जाएगा, इसको थोड़ा सा कट करके इस पर लगा देना है जिससे मोटर टाइट आ जाएगा। अब जो ये इम्पेलर है इसको मैं यहाँ पर लगा देता हूँ और आपको इम्पेलर इसी के साइज़ का लाना है जिससे कि आपको बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब मैंने कुछ पीसेस कट किया है, इनका हमें यहाँ पर एक एल टाइप में बनाना है। तो अब जो ये पीसेस है इनको मैं यहाँ पर चिपकाऊंगा, तो चलिए फटाफट से चिपका लेते हैं। अब जो हमने ये एल टाइप में बनाई है इनको हमें यहाँ पर लगाना है। तो मैं इन तीनों को बराबर दूरी पर लगाऊंगा, जैसे हमारा इम्पेलर है उसी के हिसाब से आप इनको लगा देना। जहाँ जहाँ पर इम्पेलर की पंखड़ी आई है वहीं पर इनको लगा देना। तो तीनों को मैं बराबर दूरी पर लगाने वाला हूँ। तो इसको मैंने यहाँ पर लगा दिया है। अब यहाँ पर हम इस मोटर को लगा देते हैं इसके मिड में और भाई इसको यहाँ पर हम चिपका देते हैं। हाँ तो भाइयों अब यहाँ पर हम इसके कनेक्शन करने वाले हैं। बस आपको यहाँ पर दो वायर लेने हैं, इनको जोड़ देना है। अगर भाई ये मोटर उल्टा चल रहा है, हवा नहीं फेंक रहा है, तो वायर को वापस चेंज कर सकते हो आप। ये मोटर भाई ख़राब नहीं होता। तो यहाँ पर मैंने इनको वायर को जोड़ दिया है, एक रेड और मतलब एक वाइट एक ब्लैक। तो अब यहाँ पर जो ये पत्तियाँ हैं इनको यहाँ पर चिपकाना शुरू करते हैं। तो चलिए मैं फटाफट से इन पत्तियों को चिपका लेता हूँ। हाँ तो भाई यहाँ पर हमने इन पत्तियों को चिपका दिया है और भाई इसको लगने के बाद तो भाई ये देख सकते हो क्या ही मस्त लग रहा है भाई। ऐसा cooler तो मतलब ऐसा फ़ैन तो आपने आज तक देखा ही नहीं होगा। ऑनलाइन भी आप सर्च मार लेना, ये आपको नहीं मिलेगा कहीं पर भी, क्योंकि यार ये हमने खुद ने अपने दिमाग से सोच करके बनाया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये इन हमने इन पत्तियों को लगाया है भाई, ये इतनी ज़्यादा मजबूत है, ये आसानी से नहीं टूटेंगी। और अब यहाँ पर हम इसको चलाने के लिए एक रेगुलेटर लगाना होगा, स्पीड कम या ज़्यादा करने के लिए। एक यहाँ पर हमें dc socket लगाना होगा। तो ये है dc socket बारह वोल्ट जिससे हम इसको देंगे। अब मैं यहाँ पर एक इसका ग्रुप कटिंग कर लेता हूँ। तो भाई यहाँ पर हमने इसको कट कर दिया है कुछ इस तरीके से, और ये काफ़ी हल्की पीवीसी है तो ये ईजिली कट भी हो जाती है। तो अब इसको मैं यहाँ पर लगाऊंगा, लेकिन इस मोटर के हिसाब से काफ़ी हैवी पीवीसी है ये। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक speed controller, ये कि आपको यहाँ पर इसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पर इसमें पावर प्लस और मोटर माइनस वगैरह सब लिखा हुआ है कनेक्शन। तो इसके कनेक्शन काफ़ी सिंपल है। ये है पावर प्लस पावर माइनस, ये पावर प्लस वाला है इसका वाइट वाला और पावर माइनस वाला है ब्लैक वाला।
तो यहाँ पर हम इन दोनों को जोड़ देते हैं, पावर प्लस और पावर माइनस का ध्यान रखते हुए। अगर उल्टे कनेक्शन कर दिए तो भाई ये चलता नहीं है। तो अब यहाँ पर मोटर को भी जोड़ देना है यहाँ पर। तो मोटर के प्लस और माइनस का ध्यान रखना है आपको, जिस साइड से फैन चल रहा है बस आपको उसी साइड से कनेक्शन कर देने हैं। तो अब यहाँ पर ये रेगुलेटर को मैं लगा देता हूँ और भाई इसको यहाँ पर मैं टाइट कर दूँगा। तो टाइट करने के बाद अब एक इसकी नॉब आती है, इसको भी मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको नॉब को लगाया और भाइयों ये लग चुकी है। और अब हम इसकी स्पीड को ज़्यादा और कम कर सकते हैं। हाँ तो गाइस यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया है काफ़ी अच्छे से और यहाँ पर इसका लुक काफ़ी मस्त आ रहा है। भाई इसके नीचे काफ़ी सारी जगह है, मैं सोच रहा हूँ कि इसके अंदर बैटरी लगा दूँ। मेरे पास बैटरी रखी हुई है, लेकिन कमी क्या है भाई, मेरे पास बीएमएस नहीं है। बीएमएस होता तो मैं बैटरी को इसमें लगा देता, लेकिन आने वाले टाइम पर बैटरी इसमें ज़रूर लगाऊँगा और आपको ज़रूर दिखाऊँगा। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक इसके नीचे की पीवीसी की सीट कट की है, जिसको हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे। तो हम इसको लगा के डायरेक्ट चिपका भी सकते हैं, लेकिन मैं इसको नहीं चिपकाऊंगा क्योंकि हमें इसमें बाद में बैटरी ऐड करनी है। हमें भाई ये सिस्टम करना है ऐसा जिससे कि हम इसको खोल सकेंगे। तो अब हमने यहाँ पर तीन से चार पीवीसी को ऐसे चिपका दिया है और इनको हम अंदर चिपका देते हैं। इनके ये गुटके टाइप में अंदर लग जाएंगे और इसी में हम इन स्क्रू को लगाएंगे। तो अब ये देखिए यहाँ पर हमने तीनों को चिपका दिया है और अब यहाँ पर जो इसका ढक्कन है इसको लगा देते हैं कुछ इस तरीके से। और अब यहाँ पर हम तीन होल बना देंगे, एक यहाँ पर और दो यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने होल कर लिए हैं और अब इसको यहाँ पर आपको ऐसे रखना है और यहाँ पर जो इसके आपके पास कोई भी स्क्रू उनसे इसको टाइट कर देना। तो भाइयों यहाँ पर हमने इसको काफ़ी मजबूती के साथ टाइट कर दिया है और अब यहाँ पर देखिए अंदर कितना ज़्यादा गैप है। अब इसका जो ऊपर का ढक्कन है उसको भी बना लिया है मैंने। तो यहाँ पर ये देखिए हमने दो पीवीसी की सीट बची हुई थी मेरे पास और मैंने यहाँ पर इनको बना दिया है। इसको मैं यहाँ पर ऐसे लगा देता हूँ, ये कुछ इस तरीके से। वाह भाइयों काफ़ी अच्छे से फिट आ रहा है। तो अब यहाँ पर हम इसको भी चिपका देते हैं। हाँ तो भाइयों ये कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर हमने देख लिया बारह वोल्ट और यहाँ पर एक मार्क लगा दिया है। और अब यहाँ पर देखने में काफ़ी प्यारा लग रहा है। अगर आपके पास कोई भी कलर हो, स्प्रे पेंट हो भाई, उसको कर देना और भी ज़्यादा ये अच्छा लगने वाला है। तो यहाँ पर मैं इसमें बाद में बैटरी ऐड करूँगा, इसलिए मैंने इसमें यहाँ पर काफ़ी गैप रखा है नीचे। और इसकी जो लेंथ है ना, जो इसकी लंबाई है वो है भाई एक फीट की लंबाई है। चलिए अब इसको टेस्ट करके देखते हैं। यहाँ पर भाई मैंने एक एडाप्टर लिया है जो कि बारह वोल्ट का है, दो एम्पियर का है। इसको यहाँ पर लगा दिया है मैंने। आप एक एम्पियर के से भी चला सकते हो। तो अब मैं यहाँ पर इसको चलाऊँगा। ये देखिए स्पीड कम कर रखी है हमने और स्पीड को हम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये देखिए मैं इसको और करता हूँ, चलिए फुल ही कर देते हैं। ये देखिए अब स्पीड काफ़ी फुल हो चुकी है, मतलब पूरी फुल कर दिया हमने। और जो लाइट जल रही है ना ये इस रेगुलेटर की ही जल रही है अंदर। और यहाँ पर इसकी हवाएँ काफ़ी ज़्यादा तेज़ है भाइयों। चलिए एक बार आपको मैं हवा दिखा देता हूँ। तो मतलब हवा तो नहीं दिखा सकते, बस मैं यहाँ पर इस पॉलीथीन को उड़ा के दिखाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए ये पॉलीथीन है ना, मैंने लंबी कट की है जिससे कि आपको हवा का अंदाज़ा हो सके कि कहाँ तक हवा फेंक पा रहा है। तो इसकी जो हवा है वो तो भाई काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, ऐसे नहीं दिख रही पूरी। तो क्या करते हैं हम इसको साइड में रख देते हैं फ़ैन को, फिर आपको हम दोबारा से चेक करा के दिखाएंगे। वैसे हवा काफ़ी प्यारी आ रही है इसकी। तो भैया अब देखिए यहाँ पर इस हवा को काफ़ी दूर तक ये जा रही है। तो मैं आगे और चेक करा तो भाई यहाँ भी हवा आ रही है, यहाँ से भी काफ़ी अच्छे से उड़ रहा है, यहाँ भी हवा आ रही है। थोड़ा और आगे चलते हैं भाई, यहाँ भी हवा आ रही है, भाई वहाँ भी हवा आ रही है। भाई अब तो हम कैमरे से ही बाहर आ गए, हवा वहाँ भी नहीं रुक रही। तो हवा काफ़ी ज़्यादा तेज़ है। अगर आपकी कोई भी शॉप है ना, मतलब कोई भी कपड़े की शॉप हो, किसी भी चीज़ की शॉप हो, भाई आपको भी चाहिए फ़ैन, तो भाई आप इसको बना लेना। और अगर या फिर आप बच्चे हो तो आप बना लेना, अपने पापा को गिफ्ट कर देना, तो देख करके काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाएंगे। तो भाई ये इसका लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर करें और आपको इसका लुक कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको भी ऐसी वीडियो देखना में मज़ा आता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आप इस वीडियो को अपने अपने दोस्तों के पास भेज देना, उसको भी ज़रूरत होगी।